आज से कल तक, कल सुबह तक मोस्टली विंड रहेगा 50 to 60 kilometre per hour, gusting to 70 kilometre per hour. पूरे गुजरात स्टेट को बारिश रहेगा, लाइट टू मॉडरेट रेन रहेगा, भारी से अति भारी बारिश रहेगा, इवन एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल भी रहेगा।
નમસ્કાર, બીબીસી ગુજરાતીમાં તમારું સ્વાગત છે. અત્યારે હાલમાં ગુજરાતમાં ખૂબ જ ભારે વરસાદ અમુક ભાગોમાં ચાલી રહ્યું છે અને એવું કહેવાઈ રહ્યું છે કે જે ગુલાબ વાવાઝોડાની જે એક એક રીતે આફ્ટર ઇફેક્ટ્સ છે એના કારણે આ જે વરસાદ છે તે વરસાદ અત્યારે થઈ રહ્યું છે અને હજી આવનારા દિવસમાં ગુજરાત માટે શું છે એ આપણે જાણવા માટે અત્યારે અમે લોકો અમદાવાદની જે હવામાન ખાતાની જે ઓફિસ છે ત્યાં અમે લોકો આવ્યા છે અને અમારી સાથે અહીંના જે હેડ છે મનોરમા મોહંતીજી એ અમારી સાથે છે. मैम नमस्कार, स्वागत है आपका बीबीसी में।
नमस्कार।
मैम, ये अब ये फ़िलहाल सितंबर महीने में इस तरह की बारिश हो रही है तो क्या रीज़न है उसका, क्या लगता है आपको?
अभी जो
हम, हम आप मेरे को ही देख के।
हाँ, अभी जो बारिश हो रहा है, अभी जो साइक्लोन गुलाब बना था बे ऑफ बंगाल में, उसका जो रेमनेंट रेमनेंट अभी south Gujarat and adjoining Gulf of Cambay में वो well mark low pressure area है, उसका movement mostly west north westward रहेगा एंड उसके कारण के well mark low pressure area के वजह से पूरे गुजरात स्टेट को बारिश रहेगा, लाइट टू मॉडरेट रेन रहेगा, भारी से अति भारी बारिश रहेगा, इवन एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल भी रहेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल कल भी इशू किया गया था, आज भी इशू किया है गुजरात रीजन के लिए, सौराष्ट्र कच्छ के लिए, सौराष्ट्र के लिए स्पेशली सौराष्ट्र में जैसे भावनगर, अमरेली गुजरात रीजन में, भरूच, भरूच, आणंद, ये सारे जगह में heavy to very heavy rainfall रहेगा, even isolated extremely heavy rainfall भी रहने का संभावना है।
सॉरी।
और सौराष्ट्र में specially most of the district में हेवी से वेरी हेवी रहेगा रेन और एक्सट्रीमली हेवी भावनगर, अमरेली में होने का संभावना है आइसोलेटेड प्लेसेस में, लेकिन कुछ कुछ जगहों में हेवी से वेरी हेवी रेन रहेगा, जैसे डिस्ट्रिक्ट गिर सोमनाथ, जूनागढ़, जामनगर, राजकोट, इवन पोरबंदर में heavy to very heavy rain होने का संभावना है और heavy isolated heavy rainfall Morbi, Surendranagar में हो सकता है, इवन द्वारका में भी हेवी रेन। तो एंटायर सौराष्ट्र में हेवी रेन रहेगा और हेवी से वेरी हेवी रेन भी रहने का संभावना है और कहीं एक आध जगह में एक्सट्रीमली हेवी रेन रहेगा। कच्छ में भी आइसोलेटेड हेवी रेन होने का संभावना है। कुल मिलाकर एंटायर गुजरात में एक्टिव स्पेल रहेगा और हेवी से very heavy and extremely heavy rain होने का संभावना है। मोस्टली सूरत, नवसारी, वलसाड एंड भरूच में भी आइसोलेटेड हेवी रेन होने का संभावना है। लेकिन मोस्टली जो हेवी से वेरी हेवी रेन रहेगा वो पोरबंदर, देवभूमि द्वारका, जामनगर, कच्छ में भी होने का संभावना है। आइसोलेटेड हेवी जूनागढ़, गिर सोमनाथ में भी हो सकता है।
मतलब नेक्स्ट दो दिन गुजरात में लोगों को तैयारी रखनी पड़ेगी heavy to very heavy rainfall rainfall. મુખ્યત્વે જે સૌરાષ્ટ્રનો જે રીજન છે અને એમાં કચ્છનો જે સમાવેશ થાય છે, કચ્છ અને સૌરાષ્ટ્રના રીજનમાં આવનારા બે દિવસમાં હેવી અને વેરી હેવી રેનફોલ થવાનું છે. मैम, आप हमको थोड़ा बता पाएंगे कि ये फिलहाल इमेज में कि क्या किस तरह की किस तरह का डिप्रेशन खड़ा हुआ है और अगर सेटेलाइट इमेज से आप थोड़ा समझा पाएंगे।
अभी फिलहाल हमारा जो सिस्टम है वो अभी साउथ गुजरात एडजॉइनिंग एरिया में है एंड सिस्टम का movement mostly west north westward रहेगा एंड उसके कारण से हमारा कोस्ट के लिए Gujarat coast adjoining north east Arabian Sea के लिए विंड वार्निंग दिया गया है, पोर्ट वार्निंग, फिशरमैन वार्निंग भी दिया गया है। डे वन के लिए आज से कल तक, कल सुबह तक मोस्टली विंड रहेगा 50 to 60 kilometre per hour, gusting to 70 kilometre per hour रहेगा Gujarat coast adjoining north east Arabian Sea में। एंड डे टू के लिए विंड स्पीड रहेगा 80 to 90 kilometre per hour, gusting to 100 kilometre per hour. ये जो well mark low pressure area भी है, कल सुबह तक वो नॉर्थ ईस्ट अरबियन सी में मर्ज हो जाएगा, मिल जाएगा और डिप्रेशन बनने का संभावना है by tomorrow morning. And by day after tomorrow morning यानी परसों साइक्लोन बनने से, साइक्लोनिक स्टॉर्म बनने का संभावना है। इसलिए पूरे एंटायर गुजरात कोस्ट के लिए फिशरमैन वार्निंग, पोर्ट वार्निंग रखा दिया गया है, जारी किया गया है और signal L C S three signal issue किया है। Local cautionary signal number three hoist किया गया है सभी पोर्ट में।
તો તમે જોઈ શકો છો એમ કે આ જે મેડમના જે કમ્પ્યુટર ઉપર આ જે સેટેલાઇટ ઇમેજ છે એમાં આ જે ક્લાઉડ્સ છે આપણે ક્લિયરલી જોઈ શકીએ છીએ કે આખા ગુજરાત ઉપર હાલમાં જે વરસાદની સંભાવના છે એ તમામ વિસ્તારોમાં છે. એમનું કહેવું છે કે તમામ પ્રકારના જે વોર્નિંગ્સ છે, વોર્નિંગ્સ કોસ્ટલ એશિયા કોસ્ટલ એરિયામાં બધાને કરી દીધા છે, આ ઇસ્યુ કરી દીધા છે વોર્નિંગ. તો मैम, ये सितंबर में इस तरह का कभी पहले आपने देखा है कि इस तरह का डिप्रेशन, इस तरह का जो एटमॉस्फेयर अभी हुआ है, सितंबर महीने में पहले कभी हुआ है इस तरह से?
अभी जो सितंबर सितंबर लास्ट हो गया है, मोस्टली अक्टूबर, अभी एक दो दिन में अक्टूबर है, अक्टूबर मंथ में साइक्लोन बनता है। सितंबर एंड में रेयर फेनोमेना होता है, बट इस साल साइक्लोन बे ऑफ बंगाल में बन के फिर आके फिर अभी अरबियन सी में साइक्लोन बनने का संभावना है। लेकिन वो साइक्लोन का movement mostly west north westward रहेगा और वो मोस्टली हमारा गुजरात को अफेक्ट नहीं करेगा।
अब साइक्लोन जो अभी आगे बनने की पॉसिबिलिटी है उसको लेकर, तो ये जो गुलाब साइक्लोन की हम बात करें तो गुलाब सायक्लोन तो वैसे काफ़ी लंबा सफ़र तय किया, ऐसे कह सकते हैं बे ऑफ बंगाल और वहाँ से शुरू कर कर वो मतलब ओमान तक जाने की संभावना कह रहे हैं।
साइक्लोन
तो क्या गुलाब ये ये कुछ अलग साइक्लोन है?
ये ये जो साई वो जो साइक्लोन गुलाब था उसका अभी वीक हो चुका है, वीक होके low well mark low pressure area. अभी जो फर्दर वो साइक्लोन बनेगा उसका नाम अलग रहेगा और वो अलग साइक्लोन होगा।
हाँ, मैं वही कह रहा हूँ तो गुलाब से शाहीन बना, ठीक है, तो वो ये क्या रीज़न है उसका इस तरह से
साइन बना नहीं है, अगर वो पूर्वानुमान किया गया है साइक्लोनिक स्टॉर्म बनने का, साइक्लोनिक स्टॉर्म बनेगा तो उसका नाम शाहीन रहेगा। एंड उसका मूवमेंट मोस्टली नॉर्थ वेस्टवर्ड जाएगा, वेस्ट नॉर्थ वेस्टवर्ड जाएगा। पाकिस्तान का पाकिस्तान एंड मैक्रेन कोस्ट होके उसका मूवमेंट होगा।
आगे बढ़ने की।
It will move away from the Indian coast से वो दूर चला जाएगा।